वेल ये डॉल्स में भी पॉसेस्ट हों बाइदा घोस्ट बट ये डॉल्स की डॉल्स में ए आई है ये डॉल्स चैट जेपिटे एनेबल्ड हो और इसके थुरू बुढ़े या अकेले या फिर लॉंग टर्म केर में रहने वाले लोगों का ध्यान रखा जा सकता है अपने ओनर के साथ और उन्हें रिमाइंडर देगा जैसे कि दवाई लिलो या खाना खालो इनका एप और वेब प्लैटफॉर्म भी है जिसकी हेल्प से के डेकर या कोई रिलेटिव इन पर नजार रख सकता है और अकर 10 गंटे तक पीशन्ट कोई एक्टिविटी नहीं करता अभी तो ये तने फेमस नहीं है लेकिन जैसे ऐसे AI आएगा ये होते जाएंगे दन्यवाद रोबन जी का इन्होंने कुछ एक्स्ट्रा न्यूस प्रवाइड किया है जैसे कि साथ कोरिया की लोगल गवर्मेंट साथ हजार AI रोबर डॉल्स डेपलाई कर रही है तो सीनियर एंड डेमेंशा पीशेंट्स एक डॉल और थाराज़ डॉलर की है कुछ स्टडीज हुई जिसमें पाया कि इससे डिप्रेशन लेवल 5.73 से खटकर 3.14 और मेडेसीन इंटेक इंप्रूब हुआ है 2.69 से 2.87 तक जो की काफी पॉसिटिव न्यूस है सेफटी फीचर्स भी है वहीं 10 गंटे तक अगर अक्टिव नहीं हुए तो ये नोटिफाइ कर देगा कि कुछ गड़बढ़ है चेक कर लीजिए टच इंटरेक्शन, 24 वोइस रिमाइंडर्स, चेक इंस, वोइस मेसेज़ेज, हेल्थ कोच, ग्विजज़, एक्सरसाइज, म्यूज़, और भी कुछ लोग इससे एतना अटाइच हो जाते हैं कि उसे अपने बच्चे जैसा ट्रीट करने लगते हैं, मॉयल सेज, मॉयल प्रोफेसर हैं स्कूल अफ नर्सिंग एंड मिडवाइफरी ग्रिफित यूनिवसिटी इन अस्ट्रेलिया जो की काम करती है उन पेशिंट के साथ जिन्हें डिमेंशिया है, वो कहती हैं कि सूशल रोबोट के साथ काम करने के वज़ए से काफी लोग घुसा हो रहे थे और कह रहे थे कि बुड़े लोगों को रोबोट डॉल्स देने से वो इन पेंटलाइजिंग कर रही हैं, मेंस किसी एडल्ड को बच्चे की तरह ट्री है बट मॉयल से इसकी केर फैसिलिटीज में अधिकतर ओल्डर एडल्स को दिन और रात मैज़ोरेटर टाइम अखेला चोड़ दिया जाता है, तो इनकी खुशी के लिए कुछ ना देने से बैतर है कि कुछ दिया जाए आपके क्या थौट्स है ऐसे रोबूट्स के बारे में और मैंने कहीं जादे एक्स्प्लीन तो नहीं कर दिया आर्टिकल, अपना वीड़बएक जरूर दे, इससे मुझे अगली वीडियो बनाने में काफी हेल्प मिलेगी फाइनली इनोर मस्क ने बोल दिया कि ग्रूप को उपन सोर्स कर देंगे, means कि क्या अब कोई भी उनकी टेक्नोलोजी को यूज करके अपने प्रोडक्ट बरा सकता है, मतलब उपन सोर्स के अपने अलगलग लाइसेंस होते हैं, क्या सिर्फ रिसर्च पेपर रिलीज होंगे या हम वो सोर्स कोड कमर्शियली यूज कर सकते हैं, अपनी कंपनी के लिए, अपने प्रोडक्ट के लिए, या हमें कॉपी लेफ्ट लाइसेंस मिलेगा, who knows, ये तो इसके आने के बाद ही पता चलेगा, क्यार मिट जनली ने स्टेबिलिटी एए के सभी एंप्लोई को बैन अकाउंट से, जिसके वज़े से ये आउटेज हुआ, और उसके लिए उन्होंने स्टेबिलिटी एए के एंप्लोई को ब्लेम किया है, जिसके बाद उन्हें इंडेफिनेट टाइम के लिए बैन कर दिया गया, निक पियर, डू फॉलो हीम, इन्होंने ट्यूट किया साथ म मर्च को और उसके रिपलाई में स्टेबिलिटी एए के सीओ इमाद इन्होंने बताया कि टीम से बात की है और डिक करेंगे, अगर मिड जन्नी डारेक्ट बात करता है तो हमें खुशी होती बट डीडाउस अटेक नहीं है और इंटेंशनल तो बिल्कुल भी नहीं है, मतलब कोई illegal harmful चीज़े कैसे करें, अगर चैट बूट से पूछोगे तो वो मना कर देगा, लेकिन उसी को अगर ASCII art में पूछोगे तो वो इसका जवाब देदेगा, जैसे की ये, सिधा पूछा मना कर देगा, लेकिन ASCII art में reply आ गया, अफकोर्स इस research को पब्लिक करने से वीडियो सब्सक्राइब, इससे देखेगा और वो भी लास्ट सेक्शन, so that's it for today, see you later alligator.